हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी जो इंडिकेट करती हैं एक बहुत अच्छी मिलनसार टाइप की पर्सनैलिटी को। यहाँ से बेस फैलेंजेस से आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को जो दर्शाती है अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। अगर हम पर्टिकुलर फिंगर्स की लेंथ की बात करें तो आपको यहाँ पर नजर आएगा इनकी तर्जनी उंगली अच्छी लेंथ में है और काफी थिक है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी नॉलेजेबल रहेगा, आध्यात्मिक टाइप की पर्सनैलिटी रहती है ऐसे व्यक्ति की, और साथ ही साथ दूसरों को सही गाइड करने वाली, दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको बृहस्पति की वजह से देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे शनि फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है और शनि फिंगर का थिक और स्ट्रांग होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी जो सूर्य फिंगर की लंबाई है वो इनकी तर्जनी से भी अधिक है। यहां पर आप देख सकते हैं यह फिंगर आपको इनकी इस इंडेक्स फिंगर से ज्यादा लंबी नजर आएगी। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना काफी पॉजिटिव होता है। यह फिंगर अगर किसी व्यक्ति के हाथ में अच्छी लंबाई में हो तो ऐसा व्यक्ति एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में कामयाब रहता है। काफी स्ट्रॉन्ग क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज, काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन साथ ही साथ ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर टाइप के भी देखे जा सकते हैं, जिनकी यह फिंगर लंबी होती है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेते हुए इनको देखा जा सकता है। ऐसे अब ऐसे व्यक्ति अपने धन को ऐसी जगहों पर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस के चांसेस हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स जैसी जगहें हैं। ऐसी जगह पर भी ऐसे व्यक्ति अपने धन को इन्वेस्ट करने में रुचि दिखा सकते हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो अच्छी लंबाई में मरकरी फिंगर नजर आ रही है, लेकिन थोड़ी लो सेट है और यहाँ पर आपको काफी फेयर गैप बनता हुआ इन दोनों फिंगर्स के बीच में जब भी इस तरह का गैप बनता हुआ आपको नजर आए तो यह दर्शाता है कि नेटिव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, थोड़ा जिद्दी स्वभाव भी देखा जा सकता है। जो काम करने की ठान लेते हैं उसको फिर कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इनकी फिंगर्स में बनने वाले इस गैप की वजह से भी रहेगा। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे यह फिंगर थोड़ी लो सेट नजर आ रही है। अगर हम इनकी फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन यहां से ड्रॉ करते हैं तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर बाकी की उंगलियों के मुकाबले थोड़ा लो सेट है, जबकि इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि की फिंगर और बृहस्पति इनकी इस फिंगर के मुकाबले काफी हाई सेट नजर आ रही हैं। मरकरी फिंगर का लो सेट होना थोड़ी हेजिटेशन वाली और शाई टाइप की नेचर को इंडिकेट करता है, लेकिन यहाँ पर इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई में कोई भी कमी नहीं है। यह फिंगर अच्छी लेंथ में है, जिस वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहेगा और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव के काफी स्ट्रांग कम्युनिकेशन स्किल्स को भी इंडिकेट करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले अगर हम गुरु पर्वत की बात करें तो यह एरिया यानी इंडेक्स फिंगर के नीचे का जो यह एरिया है आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा, उठा हुआ माउंट और साथ ही साथ गुरु वलय जैसी फॉर्मेशन होना नेटिव को काफी अधिक स्पिरिचुअल माइंडेड बनाती है। यहाँ पर बहुत ही हल्की रेखाओं से क्रॉस की आकृति बनना पॉजिटिव माना जाता है। ऐसा व्यक्ति समाज में काफी अच्छी पहचान बना पाता है और 40 वर्ष की एज के बाद काफी अच्छा मान सम्मान भी ऐसे व्यक्ति को जरूर मिलता है। आप यहाँ पर देख पाएंगे एक आड़ी रेखा, यह रेखा गुरु वलय कहलाती है। इसके साथ साथ कुछ और रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी भी कहते हैं, नेटिव को सिंपैथेटिक स्वभाव का बनाती हैं और खास तौर पर यह वाला जो चिन्ह बन रहा है इसकी वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना भी ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेगी। गुरु वलय का हाथ में होना नेटिव को स्पिरिचुअल माइंडेड बनाएगा। ऐसा चिन्ह होने से 40 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति किसी न किसी स्पिरिचुअल आध्यात्मिक संस्था के साथ जुड़ जाता है और सेवा के काम में लग जाता है और साथ ही साथ ऐसा चिन्ह होने से मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी समाज में खूब मिलती है।
अगर हम इनके शनि की बात करें तो आप देखेंगे शनि का जो एरिया है यह दबता हुआ नजर आ रहा है और शनि माउंट का दबना जीवन में संघर्ष को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ता है। काफी अधिक मेहनत ऐसे व्यक्ति के जीवन में आपको देखने को मिलेगी जिनका यह एरिया हल्का सा दबता हुआ नजर आए। अगर हम इनकी शनि रेखा यानी भाग्य रेखा की बात करें तो भाग्य रेखा काफी अच्छे से शुरू हो रही है, लेकिन आगे चलकर यह रेखा आपको थोड़ी धीमी पड़ती हुई, थोड़ी धुंधली होती हुई भी नजर आएगी। लगभग इस एरिया के बाद आपको कुछ ब्रेक्स और कुछ इस तरह की फॉर्मेशन बनती हुई नजर आएगी। यह जो थर्टीज की एज का एरिया है, यहाँ पर कुछ उतार चढ़ाव जीवन में अधिक रहने की संभावनाएं रहेंगी। लगभग 37 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति प्रोग्रेस और भी अधिक पाता है, जब यह रेखा आपको स्टेबल नजर आ रही है। लगभग 37 की एज से लेकर बिल्कुल शनि पर्वत तक यह पहुंचती हुई एक स्टेबल लाइन आपको नजर आएगी। जीवन में उतार चढ़ाव यहाँ पर इस थर्टीज की एज में अधिक रहने की संभावनाएं दिखाई पड़ रही हैं। अगर हम बात करें इनके हाथ में बनने वाले मनी ट्रायंगल की, तो आप देख पाएंगे मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन काफी अच्छे से होती है। थोड़ी ओवरलैपिंग इनकी भाग्य रेखा में जरूर है, लेकिन यह ट्रायंगल आपको फिर भी कंप्लीट होता हुआ नजर आएगा। कुछ इस तरह की आपको एक फॉर्मेशन यहां पर बनती हुई, और यह रेखा, यह जो रेखा है यह वाली, इसको हम फेट लाइन कहते हैं। यह जो रेखा है मस्तिष्क रेखा यानी माइंड की लाइन, और यह तीसरी मरकरी लाइन, तीनों रेखाएं हाथ में होने से और आपस में कनेक्ट होने से ये जो ट्रायंगल बनता है इसको मनी ट्रायंगल का नाम दिया जाता है। और जिनकी हथेली में ऐसा मनी ट्रायंगल कंप्लीट बन रहा हो, ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छा धन कमा पाने में और संचय कर पाने में जरूर कामयाब होता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य का एरिया बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है और सूर्य माउंट पर एक से अधिक रेखाएं मौजूद हैं, जिस वजह से ऐसा व्यक्ति मल्टीटास्किंग टाइप की पर्सनैलिटी जरूर होता है। एक से अधिक काम करने की क्षमता नेटिव के भीतर रहती है और सूर्य रेखा यहाँ पर आपको इनकी हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर बिल्कुल क्लियर नजर आएगी। और ऐसी सूर्य रेखा का होना नेटिव को ओल्ड एज में पहुंचकर बहुत लाभ देता है। ऐसा व्यक्ति काफी अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में पाने लगता है। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे मरकरी माउंट काफी उभरा हुआ और मरकरी माउंट के ऊपर काफी सारी खड़ी रेखाएं, यह जो रेखाएं हैं इन्हें हम मेडिकल स्टिग्मेटा या हीलिंग लाइंस के नाम से जानते हैं। ऐसी रेखाएं यहाँ पर होना नेटिव को काफी अच्छा हीलर बनाती हैं। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह से दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी देखी जा सकती है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आपको आगे बढ़कर दो भागों में बंटती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह जिसको विष्णु चिन्ह के नाम से जाना जाता है, ऐसा वी टाइप का सिंबल अगर किसी की हथेली में हार्ट लाइन के अंत में बन रहा हो, अगर ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चलकर काम करता रहे तो जीवन में बहुत अच्छी तरक्की पाने में जरूर कामयाब होता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट, अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से या चीटिंग से किसी गलत तरीके से धन कमाने की जीवन में कोशिशें करता हो तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनकी हाथ पर भी ऐसा चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि हमेशा ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें ताकि आपके जीवन में ज्यादा उतार चढ़ाव आपको देखने को ना मिले। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन काफी अच्छी नजर आ रही है, कोई मेजर इशू यहाँ पर हार्ट लाइन के जरिए नजर नहीं आ रहा। और अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देख पाएंगे एक लंबी और स्पष्ट माइंड लाइन इनके हाथ में है, जिस वजह से इनकी मेमोरी काफी अच्छी रहने वाली है। ऐसे व्यक्ति की मेंटल एबिलिटी स्ट्रांग रहती है और याददाश्त और लॉजिकल पावर काफी बेहतर होती है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जीवन रेखा अच्छी लंबाई में नजर आ रही है और जीवन रेखा के अंत में यहाँ पर बहुत ही बारीक रेखाओं से एक फिश नुमा आकृति आपको बनती हुई नजर आएगी। यहाँ से आप देख पाएंगे बहुत ही हल्की रेखाओं से कुछ इस तरह का एक चिन्ह आपको बनता हुआ नजर आएगा। यह जो एरिया रहता है केतु का एरिया रहता है और यहाँ पर इस तरह का चिन्ह अगर बन रहा हो तो नेटिव को जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं करने के मौके मिलते हैं। फॉरेन ट्रैवल ऐसे व्यक्ति के जीवन में अधिक देखे जा सकते हैं। साथ ही साथ इस तरह का चिन्ह होना नेटिव को अपने जीवन में कई बार अचानक धन लाभ दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस जैसी जगहों से धन की प्राप्ति होने के काफी स्ट्रांग योग बनते हैं। अगर जीवन रेखा की लंबाई की बात की जाए तो काफी अच्छी लेंथ में इनकी जीवन रेखा नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहां से शुरू होने वाली जीवन रेखा लगभग इस एरिया तक और यहां से एक्सटेंड होकर कुछ इस तरह की फॉर्मेशन में आगे बढ़ती हुई लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास की एज को इस तरह की रेखा इंडिकेट करती है। लेकिन इस एरिया से इस रेखा में थोड़ी वीकनेस भी नजर आ रही है, जो ओल्ड एज में चलकर हेल्थ के थोड़ा वीक होने के संकेतों को इंडिकेट करती है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत यानी वीनस माउंट की बात करें तो आप देख पाएंगे यह माउंट काफी उठा हुआ है, उभरा हुआ शुक्र पर्वत, लेकिन इस माउंट पर बहुत सारी आड़ी रेखाएं भी मौजूद हैं। इस तरह का उभरा हुआ शुक्र पर्वत इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं जरूर मिलेंगी, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति इंजॉय करता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर आड़ी रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं होता। ऐसी रेखाएं आप देख पाएंगे काफी अधिक मात्रा में, जिस वजह से परिवार की तरफ से चिंताओं का सामना करना पड़ता है। मैरिड लाइफ में भी थोड़ी इंस्टेबिलिटी ऐसे व्यक्ति को आ सकती है।
अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो हल्का सा दबता हुआ चंद्र का एरिया जीवन में थोड़ी बेचैनी और एंग्जाइटी को दर्शाता है। ओवरऑल यहाँ से इस तरह की रेखा का ऊपर की तरफ उठना लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल और फॉरेन ट्रैवल्स को इंडिकेट करता है। जीवन में यात्राएं अधिक रहती हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको काफी सारी ऐसी छोटी छोटी आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी और चंद्र पर्वत पर ऐसी रेखाओं का होना बेचैनी और एंग्जाइटी की तरफ इशारा करता है। दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।